मेरा नाम कमलेश कुमार है। मैं आप लोगों को additive manufacturing के टेक्निक और technology के बारे में बताने जा रहे हैं, जो कि देखिए पहला टेक्नो टेक्निक है binder jetting, दूसरा है डायरेक्ट एनर्जी deposition, और तीसरा है powder bed fusion, और चौथा है sheet lamination, और पांचवा है material extrusion, और छठा है material jetting, और सातवां हमारा है वेट photopolymerization. तो चलिए देखते हैं binder jetting क्या होता है। binder jetting ये दो मटेरियल को जोड़ने का काम करता है। जैसे कि देखिए इसमें ये देखिए लेयर लिखा हुआ है यहाँ पे, ये देखिए लेयर लिखा है, लेयर बाय लेयर। जो लेयर बाय लेयर हमारा वो होता है उसको जोड़ने का जो काम होता है, मटेरियल जो लेयर बाय लेयर मटेरियल हमारा होता है उसे जो जोड़ने का काम होता है वो हमारा binder jetting काम करता है। उसके बाद देखिए इसमें क्या होता है, फिर देखिए दूसरा हमारा टेक्निक है directed energy deposition. Created three D object by melting and depositing either powder based or wire based material form a focused thermal energy source including laser, electron beam and plasma. इसमें देखिए तीन, तीन बीमों को मतलब अल्ट्रावायलेट रेडिएशन भी यूज किया जाता है। इसमें देखिए जो दिया है थर्मल एनर्जी, हीट एनर्जी को यूज किया जाता है, इंक्लूडिंग लेजर को, इलेक्ट्रॉन बीम को और प्लाज्मा को। तो देखिए क्या होता है direct energy, energy deposition diagram के थ्रू। इसमें देखिए ये हमारा, ये हमारा मटेरियल है, यहाँ से हमारा मटेरियल नीचे deposition होता है और उसके बाद इलेक्ट्रॉन बीम है, ये स्ट्राइक मटेरियल पर करता है और इसको मेल्ट कर देता है। और जो हमारा स्कैनर होता है वो मटेरियल को स्कैन करता रहता है कि किस जगह हमें मटेरियल को मेल्ट करना है और किस जगह नहीं। इसमें सपोर्टिंग मटेरियल भी यूज किया जाता है, लेकिन इसमें दिया नहीं गया है। और ये हमारा ऑब्जेक्ट है और उसके बाद ये प्लेटफार्म है हमारा, जो बिल्ड प्लेटफार्म है ये मूवेबल होता है, अप डाउन करता रहता है, ठीक। और उसके बाद देखिए उसके बाद हमारा है तीसरा powder bed fusion. Powder bed fusion में होता है रोलर होता है और उसके बाद जो हमारा देखिए इसमें देखा रहे हैं, ये देखिए ये हमारा स्टॉक है, पाउडर का स्टॉक, यहीं स्टॉक रखते हैं हम पाउडर को। और ये पाउडर रोलर है, पाउडर रोलर का काम होता है जो जब ये हमारा ये पिस्टन ऊपर जाता है, पिस्टन ऊपर जाता है तो मटेरियल ऊपर जाता है, तो मटेरियल ऊपर जाता है तो रोलर जो हमारा काम होता है, रोलर को हमारा ये मटेरियल यहाँ पे ले आता है, मटेरियल यहाँ पे लाकर बिथरा देता है, बराबर कर देता है, रोल कर देता है। उसके बाद जो पाउडर बेड हमारा होता है, पाउडर बेड यहाँ से इलेक्ट्रॉन आता है, उसके बाद यहाँ मीटर हमारा है, मीटर पे स्ट्राइक करता है। उसके बाद जो पाउडर होता है लेयर बाय लेयर, तो ये हमारा चलता है सिस्टम। लेकिन जब ये हमारा पाउडर इस पे आता है तो वो तो पाउडर होता है, तो इसमें जब हमारा इलेक्ट्रॉन इस पे स्ट्राइक करता है तो इस पे आकर हमारा जो मटेरियल हो वो मेल्ट हो जाता है। और मेल्ट होने के बाद जब ये फिर पाउडर यहाँ ले जाता है तो सॉलिड हो जाता है, एक पाउडर होता है, तो फिर ये हमारा लेजर फिर स्ट्राइक करता है, फिर ये मेल्ट होकर फिर ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो जाता है। स्कैनर भी लगा होता है यहीं पे, स्कैनर होता है, स्कैन करता रहता है किस जगह मटेरियल को हमें ले जाना है, ठीक। उसके बाद देखिए, उसके बाद हमारा ये है powder bed fusion तो हो ही गया। Sheet lamination, sheet lamination होता है लेयर बाय लेयर का काम होता है। देखिए sheet lamination, यहाँ हमारा रोल है, देखिए ये रोल है हमारा, ओ ये देखिए हमारा रोल है, इसमें मटेरियल को रोल किया गया है। ये एक लेयर एक लेयर थिकनेस हमारा होता है इस, इसमें, जो कि ये हमारा सप्लाई करता रहता है इस मटेरियल को। और इस मटेरियल को ये हीटर है, ये हमारा हीटर है, इस मटेरियल को हिल हीट कर देता है। ये हमारा मूविंग प्लेट है, अप डाउन करता रहता है। यहाँ से हमारा लेजर बीम जो है ये यहाँ से बीम आता है, उसके बाद यहाँ से स्ट्राइक करता है हमारा, इस पे स्ट्राइक करता है। जो यहाँ से मटेरियल आया होता है, स्कैनर स्कैन किया होता है, यहीं से स्कैनर स्कैन किया होता है, उस पर हमारा स्ट्राइक करता है लेजर बीम और उस जगह का मटेरियल को रिमूव कर देता है। जो एक्स्ट्रा मटेरियल बचता है वो आकर यहाँ पे हमारा काउंट हो जाता है। और उसके बाद ये वेस्ट मटेरियल बचता है, ये वेस्ट मटेरियल होता है। उसके बाद रेगुलर यही पर यही रेगुलर काम चलता रहता है और हमारा जो ऑब्जेक्ट होता है वो फुल कन्वर्ट हो जाता है, लेयर बाय लेयर ये वर्क चलता रहता है। उसके बाद देखिए क्या है, उसके बाद देखो मटेरियल एक्सट्रूशन है। मटेरियल extrusion मतलब देखिए यहाँ पे क्या होता है। Material extrusion, in the material extrusion process material is drawn through, through a nozzle. Nozzle के थ्रू मतलब ड्रा किया जाता है और there is a heated and the then deposit layer by layer. Material को हीट करके डिपॉजिट किया जाता है लेयर बाय लेयर। देखिए क्या होता है इसमें। देखिए ये हमारा लेयर है। ये देखिए मटेरियल को काउंट किए हैं, यहाँ पे रखे हैं मटेरियल को। यहाँ से फिर हम डिपॉजिट करते हैं, यहाँ से थ्रू, इसके थ्रू डिपॉजिट करते हैं। यहाँ पे हीटर लगा होता है कि जो मटेरियल हमारा आ रहा है उसको हीट कर दे, ज़्यादा ना हीट करे कि हमारा मटेरियल एकदम ही मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा हो जाए, बॉइलिंग पॉइंट तक नहीं, उतना नहीं, कम करना होता है। और ये जो नोजल है, जिस प्रकार का थिकनेस विड्थ चाहिए उस प्रकार से ये कम ज़्यादा करते रहते हैं। और उसके बाद जो मटेरियल यहाँ से आता है इस पर layer by layer, layer by layer जुड़ता जाता है। स्कैनर होता है, स्कैन भी करता रहता है किस जगह मटेरियल चाहिए, किस जगह नहीं चाहिए। और ये सपोर्ट मटेरियल एक अलग से सपोर्ट मटेरियल यूज किया जाता है कि जो हमारा मटेरियल चाहे ऑब्जेक्ट बन रहा है वो डिफ्लेक्ट ना हो, ना किसी प्रकार के टेढ़ हो जाए, मतलब कोई दिक्कत आ जाता है तो वो ना हो, इसलिए सपोर्ट मटेरियल लगा देते हैं। उसके बाद बिल्ड प्लेटफार्म का मतलब होता है ये उस पर बनाया जाता है कि डाउन और अप दोनों तरफ होता रहे। उसके बाद देखिए क्या है, material jetting. Material jetting created objective a similar method to a two dimensional ink jet printer. Material in jetted on to a build platform using either a continuous drop a demand approach. Material is a jetted onto the build surface on platform where is a solidified and the model is built layer by layer. अब जैसे material jetting होता है, इसमें ऑब्जेक्ट मटेरियल और सपोर्टिंग मटेरियल दो जगह यूज किया जाता है। जैसे इसमें देखिए, जैसे कि ये देखिए, हाँ ये मटेरियल हमारा है और ये सपोर्ट मटेरियल है, ठीक। ये जब यहाँ से मटेरियल आता है, ये हमारा यूवी लैंप है, ये लाइट है, जलता है और कुछ नहीं करता है। इसमें देखिए ये मूवेबल होता है, ये हमारा जो है ये मूवेबल होता है, आगे पीछे होता रहता है, मूवेबल होता है। यहाँ से मटेरियल आता है, इस पर स्ट्राइक करता है, हीट हो, होता है यहीं पे, यहीं पर हीट भी होता है और नीचे डिपॉजिट होता है। और ये जो मटेरियल हमारा है, ये वाला है सपोर्ट वाला मटेरियल, इसमें साइड से यूज किया जाता है। कहीं भी जिस प्रकार यूज होता है, करना होता है उस प्रकार यूज कर लेते हैं। मटेरियल में जहाँ पे रिक्वायर्ड होता है सपोर्ट मटेरियल को वहाँ यूज कर लेते हैं। और इसमें जैसे हम लोग प्रिंटर यूज करते हैं, जो इसमें इंक यूज करते हैं, जैसे नॉर्मली जैसे हम लोग पेज उज कोई इंक पे नहीं, जैसे कोई पेज हमें प्रिंट कराना होता है तो ये जो इसमें ब्लैक इंक होता है उसी तरह उसमें भी इंक होता है, लेकिन थोड़ा थिक होता है। वही इंक यूज करके हम उसी तरह एकदम प्रोसेस होता है इसका भी, धीरे धीरे हम बना देते हैं इसे थ्री डी। लेकिन दो दो ही डायमेंशन में ये वर्क करता है और धीरे धीरे वो रेगुलर वही काम करते करते ये उसी पे layer by layer, layer by layer, layer by layer धीरे धीरे थ्री डी में कन्वर्ट हो जाता है। ओके, उसके बाद देखिए क्या है एक, हाँ, wet photopolymerization. Wet polymerization uses a wet of liquid photopolymer resin out of which the model of constructed layer by layer. इसमें देखिए लिक्विड यूज किया जाता है, लिक्विड को अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से स्ट्राइक किया जाता है लिक्विड पे और सॉलिड हो जाता है। जिस प्रकार से हमें ऑब्जेक्ट को रिक्वायर्ड होता है उस प्रकार से हमारा सेंसर और उसके बाद वो लेजर वर्क करता रहता है और हमारा कन्वर्ट हो जाता है थ्री थ्री डी में। देखिए इसमें ये दिया गया है Y platform, Y platform में होता है मूवेबल, ये अप डाउन करता रहता है। सॉरी, देखिए ये जो दिया है ये ऊपर भी जाता है और नीचे भी आता है, जो हमारा ये प्लेटफार्म है, ठीक, ये अप डाउन करता रहता है। उसके बाद ये ऑब्जेक्ट है, ये लेजर है, इस पे लेजर से आता है हमारा बीम, उसके बाद इस पे स्ट्राइक रहता है, स्ट्राइक होता है, जो हमारा लिक्विड होता है वो हमारा कन्वर्ट होता रहता है सॉलिड में। और फोटो रिजाइन ये लिक्विड हमारा होता है, पूरा ये लिक्विड होता है। ये हमारा फ्रेम है, फ्रेम के अंदर हमारा लिक्विड होता है। उसके बाद ये फोटो रिजाइन जो है, फोटो रिजाइन ये इसके ऊपर ये डाउन होता रहेगा, या हमारा लिक्विड जो है थोड़ा ऊपर जाएगा, फिर हमारा जो लेजर है स्ट्राइक होगा, फिर सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा। ये धीरे धीरे नीचे चला जाएगा, ऑब्जेक्ट हमारा सीधा धीरे धीरे बड़ा हो जाएगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा थ्री डी में। Thank you bro.